नमस्कार किसान भाईयों जैसा कि आप देख सकते हैं ये प्लाट में किसान भाई खड़े हुए है और इन्होंने नेशनल सीट्स का एनेस इंपोर्टेंट रफेल मटर लगा हुआ है 20 किलो और आप देख सकते हैं मटर पूरी तरह से प्लाट में बहुत ही अच्छी तरीके से लगा हुआ है लगभग इसमें फली भी आ चुकी है आप देख सकते हैं ये फली इसकी दिख रही है फूल भी इसमें बहुत ज्यादा आए हुए है बहुत ही सांदार ये मटर बना हुआ है और पूरा प्लाट आप देखेंगे तो बहतरी तरीके से ये प्लाट तयार किया है और लगभग ये मटर 20 केजी लगा है ग्राम बमनी तुरा में ये मटर लगा हुआ है चांद तहसिल के अंतरगत ये गाओं है किसान भाई हमारे साथ खड़े हैं किसान का नाम है आनंद वकील और साथ ही उनके जो खेत में बर्ग करते हैं काम करते हैं बटाईदार सौंजय जो होते हैं वो भी हमारे साथ खड़े हैं जो इस मटर में दिन रात महनत कर रहे हैं आए हम उनसे बात करते हैं उनका नाम और उनका क्या कहना है तो आपका नाम पूरा परिशह बताया सर संभू जम्गोरे जी आपकर गाओं का नाम बमनी तुरा जी ये मटर आपने कब हो नहीं होगे एक महने का मटर हो चुका है जब यह मटर आपको लगाया गया था तो उसका जो जमनेशन है वो कैसा आया था अच्छा आया था तो आपको अच्छा लागा मतलब निकला भरपूर मात्रा में मतलब 80-90 परशंट जमनेशन आपने उसमें बिल्ड़कर अच्छ जा रहा है और इसका उत्पादन भी लगमग आपको अच्छा मिलेगा तो हमारे छेत्र के अन जो दूसरे किसान है जो मतर की खेती करते हैं अन्ने वरायटी का मतर लगाते हैं उनको आपकी क्या सलाह होगी बताईए उनको क्या कहना चाहेंगे उनको जहीं कहना चाहेंगे किसान भाई का खुद कहना है कि यह जो मतर है वो जादर से जादर किसान लगाए और अधिक उत्पादन पाएं क्योंकि यह मतर की जो विशेष्टाएं हैं लगभग आप देख रहे हैं इसमें फली भी आना प्रारंब हो गई है और फूल भी इसमें पर्याबत मात्रा में पढ़िए रहे हैं और यह किसान भाई खुद हमको बता रहे हैं यह फली इसमें आना प्रारंब हो गई है और फली बहुत ही बड़ी और बजंदार दिख रही है साथी किसान भाई से हम पूछेंगे इसमें अभी आप ने क्या-क्या डाला है कि इसमें अभी कोछिनी ड़ला है इसमें यूरmış एien घALLा है और ये फूल-वार्द के दवफ substance और पानी कितना हुआ। पानी और नलग इसमें हुआ यद्समेंOhio अभि इसमें और पानी देना है इसमें को अधिक खाध घर्ल निये में दरूप से जो भी है निट्री विटामिन्स और साथ ही आपको इसमें जो भी इसमें लगता है प्रोटीन को आप नदर टालते हैं तो धन्यवाद किसान भाई